Welcome to मेरी पहचान। आज हम फिर एक रेसिपी के साथ आए और ये एक ऐसा मतलब एक ऐसी सब्ज़ी है जिसको आप पता नहीं कितने तरीक़ों से बना सकते हैं। हर घर में बनती है और सबको पसंद भी आती है। आलू बहुत तरीक़ों से बनते हैं और बहुत ही क्विक बन जाती है कि मतलब यह होता है ड्राई सब्ज़ी बनती है tiffin के लिए बेस्ट होता है। आज सुबह हमने भी सोचा लो आलू की सब्ज़ी बनाते हैं। तो फिर हमें ये हुआ कि आपको दिखाते हैं कि कितने तरीके से आप आलू काट भी सकते हैं, उसको बना भी सकते हैं। बोर नहीं होना आलू से, क्योंकि आज हमने अगर स्क्वायर काटे तो कल को ये ना कहे कि कल वही सब्ज़ी खिला दी। नहीं, स्क्वायर है, सर्किल है, रेक्टेंगल है, आलू को चार पीसेस में करना है। तो आप आलू को अगर रेगुलर भी बनाओगे ना कुछ दिन तक तो उसको डिफरेंट शेप में और डिफरेंट तड़के के साथ बनाएँगे ना तो कोई बोर होगा ही नहीं। वन week तक तो कोई नहीं बोर होगा। पराठे के साथ, पूरी के साथ, सूखी सब्ज़ी होती है, रोगनी रोटी के साथ, किसी चीज़ के भी साथ दो, आलू की सब्ज़ी बेस्ट जाती है। और ये ऐसी सब्ज़ी है कि ये जो वेदर चेंज होता है ना, तब कुछ कुछ सब्ज़ियाँ ख़राब भी हो जाती हैं, जैसे स्मेल आने लगती है या जो है वो लगता है, लेकिन आलू अपना मस्त रहता है वेदर के हिसाब से भी। तो मस्टर्ड ऑयल हमने आप लोगों को पहले भी बताया, मेरे घर में मस्टर्ड ऑयल यूज़ होता है। डाल दिया मस्टर्ड ऑयल, वो उड़ गया। इसमें हमने राई का, मेथी का और पीली सरसों का, ये तीन चीज़ों का तड़का डाला है विद हरी मिर्च। हरी मिर्च का फ्लेवर चेंज। अब आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं अपने वहाँ के फ्लेवर के हिसाब से। सौंफ भी डाल सकते हैं, ज़ीरा भी डाल सकते हैं। सौंफ ज़ीरा मेरे husband को इतना नहीं पसंद, इसलिए हमने उनके tiffin के लिए नहीं डाला। फिर आप इसमें और भी ये करी पत्ता डाल सकते हैं, अगर फ्रेश अवेलेबल होगा तो तो बेस्ट, बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और बाकी आप ये भी है कि इसमें आप एक चीज़ और डाल सकते हैं, वो कसूरी मेथी है, वो भी डालेंगे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, पर मेरे पास थी नहीं तो हमने नहीं डाली। कितनी जल्दी बनी है और कितनी क्रंची, और पूरा पता है दो बजे तक ये इतनी अच्छी फ्रेश रही है कि मतलब कोई भी अगर खाए।